यह वेलकेम बैक तो मैं चैनल सक्सेस इंगिनेरिंग अपिश्य आज हम तेखेंगे ग्रेड वाटर सक्टाई अच्छली ग्रेड वाटर फ्लेशिंग के लिए यूज़ करते हैं यह तर्डे मैंने अपना टॉपिक में तो यह आज ग्रेड वाटर सप्लाई था तो जेखेंगे के वाटर सेफलाई तो यह अज अज ग्रेड वाटर इस गीवेन इन लेबवाटरी हैंड स्प्राइश आवर एंड शोर और डेड रेवाटर हम तो फ्लेशिंग के लिए यूज साथ राप फ्लॉर में फ्लशिंग कि लिए यिर्वाटर यूश करते हैं. व्लॉर सोल सटना को हमगये यृटos सब्सक्राइब थी बूर थार्स फ्लोर अक्रांस तो फ्लोर पर जा रहा ना दिख खो पिंख फ्लोर पर एक रिवाटर सिस्टेम नं नं दिख घ्रत एब कंपिन अब गों पिंख रम प्राम्ट उसा 듯 खिल में तो एपे डॉलुशी में जा रहा है। ये विलेट में जा रहा है। एड जा रहा है। ये ट्योट में ग्रेवर विलेट में जा रहा है। इच फ्रोर पर शीमें आपे 2nd यहां पे ग्राउंट यहां पे आपको ग्राउंट तो फोर सिस्टम यहां पे यूज करें है नाहिएक – इडनी कर नहिए मरות को प्रेकर उसने इडनेख में ऐस्ले निया पालोटींत रोयếu कि ने में इडनेख ग्राउंट यहां पे पूस्टीर नाहिए पूस्टीर थे त्षी शेंड़र चल्तव हुगरसोन प्राउंट पूस्टिया आपे यहां पर इसको डिलिट कर देंगे कि कोई भी फिक्चर्स नहीं है फिस्ट फ्लोर से स्टार्ट हो रहा है आप देख सकते हैं फिस्ट फ्लोर थें जिलिए हम देखते हैं इसका पाइप साइज कैसे करते हैं एक फ्लोर के निकाल लेंगे तो पूरे फ्लोर टिपिकल है इसके बाद इसको आइड करने हैं चलिए सब से पहले हैं यहां पर देख सकते हैं यहां पर तो यूरिनल देख सकते हैं यहां पर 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 देख सकत तो 4 system में 4 apps velocity लेंगे तो cold water gray ability system दें एक common बाद रुख gray water cold system एक इसको क्या करेंगे एक डिलेट करेंगे इसको डिलेट करेंगे एक डिलेट करेंगे तो WC आपका quantity की पाइगे water supply fix area for WC is 5.0 total water supply is 20.0 तो आप इसको कहां से देखिगे आपको जाना होगा आपको IPC इसका plumping code 2009 इसका जाना होगा यहां पर 144 फोटेक सकते हैं यहां पर ये ये load value assigned to the fixtures यहां पे आपको जाना है water closet public flush tank यहां से यहां पुब्लिक ले रहना है then flush tank यहां अप्देट सकते हैं water supply तो आपको यहां के हो जाएगा 5 तेन आपको टोटल फिक्षर उनित आपको हो जाएगा 20 तो 20 फिक्षर उनित के लिए आपको 10 तो 20 फिक्षर उनित के लिए आपको 12 वे उनित आपको 16 वे आपको आपको सिंप्लिय करना है यहां पर 19.6 VP है । यहां إभाता है, इसको हम कॉप्य कर latest है यह कॉपी कर लीज Omega आपको भूंए यहां पर करते है , यहां पेस्ट कर लीजित। है क्यां इसकूल के ही। के लिए तो तो टोल इस वर्ण वर्ण्टी एंग जीप्यमिस 19.6 और फिक्सव पर टूंटी नंगें प्रेज में आप देख सकते हैं, Friction Loss, Loss, Rode, Rode Pipe, Rode Pipe पाइप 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 चाहिए, आपको जाना है यहां पे, Pige No. 151, okay अपको टोटल flow is, GPM in 19.6, 20 and 4 FPSC velocity आप देख सकते हुए, शबर ही आपको क्या करना है, line ले रहे हैं, आपको 19.6, 20 आपको ले रहे हैं 820 के लेडिता है स्ट्रिट लैन 4FPS है आप दोनों को क्रॉस क्रिक्शन पर एक लैन ट्रॉक करें ऐसे यह प Sikh तोनों को यहार आ रहा है फिर्फार्थ थिंद फारें द वन इंच और आफ। इंच दाटन तोन पर वाइसे है यहार पर फांप से बटशन हो तो आप जेख सकते हैं यहां पर पाइप से जागे देन तो अगर आपको इच ब्रांच के लिए क्लेट करना है तो आपको यहां पर हो जाएगा आपको यहां पर कॉंपी करने के बहुत आपको हो जाएगा इस्को मोग कर लिए आपकॉंपी कर लियां आ यहां पर निया चेकर दैता सब्सक्रांच कर दोदूरिया तन तो इसको मुग लिए के प्रियंदे मगया नहीं मुदड कर लिया 10 fixture unit के लिए आपर GPM यहां पर 14.6 GPM यहां पर आपर आपर 14.6 GPM यहां पर आपर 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 पर आपर आपको यहां पर 151 Pe pendulum यहां पर देख सकते हैं 155 GPM दो आपको पतके हैं tidak. simply line draw गरेने, then 4 EPS यहां पर आपका होजयागा 1 & 1 4th, 5 size 1 & 1 4th 1 & 1 4th, 1 & 1 4th 1 4th, 1 4th, 3200, this is the 50M जो खोर्प्ती आपकरोपक्ती अने, okay from each branch के लिए आपको यह branch की लिए पी संविर operation की जा रहिए आपको यहां भी क्या करना यहां से टेक्स्ट को काफी करने लगाँ काफी करने के वाद सिंप्ली यहां पर प्लेस कर देंगे के लगे लगाँ तो यहां से मोब करने के वाद आपको सब्सक्राइब करने के बाद सिंप्ली यहां पर प्लेस कर लगाँ एक थे लिए और न सेम यहां पर आपको होजाएगा 10 फीक्सिर युनिट गें 14.6 gp, 14.6 gp, 15.6 gp and 5e जैजी कि ओंत एंड इसको कॉपी करलेंगे अब करने की और इसको कॉपी कर लेंगे सेलेक्ट करने का बाद मैंँ कौंपी कर ले लिए हैं अब दिख सकते हैं मैंने अब पूरा चैलिक्ट कर लिया है तो कि हमी पूरा है हां से कौंपी कर लेना है C old and TTI personnage इस एक अधेक आपको है कि यह कोरंर से हम Посलेक्ट करके पूरे फ्लॉर है पूरे फ्लोर पे हम कॉंपी कर लेंगे चारों फ्लोर पे कॉंपी करने के बाद आपको देख सकते हैं यहां पर आपको यह फ्लोर पर आपको कितना है कॉमन बात्रूम ग्रेवाटर ग्रेविटी सिस्टम ग्रेवाटर पॉर सिस्टम अब 20 फिक्षर यूनिट थैन जीपी एम इस थर्टीटो नो 20 फिक्षर इन 19.6 जीप्यम यहां पर आपको जाएगा 19.6 जीप्यम 4.5 पीर देन 40 से यही भी है Cake तरन भी क्या करना है आपको 19.6 जीपीम आज 1.5 जीप्यम यहां पर आपको जाना है यहां पे करक्सट को तो होगो पीजिए द्युट इंपिक्छर एनिट तनी पूंटि। डिए इनट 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 इन पर्फट इनसीश एंट निय इस पुत एंट इनट इनकिन इस तनी इनक कें कर ले नहीं तो इसको भी आपको एरज कर करें एर नाया कर लेना है कि इसको यहां से कॉपी कर लेना है कि इच फ्लोर पर आपको जाना है इसके बाद आपको जाना है क्राइंच में यहां पर 20 इसके बाद आपको यहां कि हो जाएगा टोल 40 फिक्चर युनिट को एड करेंगा एंड जी पीम आपको निकलना पड़ेगा यहां पाइप सैज आपको जाना है 40 फिक्चर युनिट के लिए 26.3 GPM इस पर IPC 2009 International Plumbing Code यहां पर आपको 40 फिक्चर युनिट के लिए 26.3 GPM यहां पर आपको हो जाएगा 26.3 GPM 26.3 GPM इस पाइप सैज आपको के लिए पहले मैं इस पर यहां पर आपको कितना हो जागा है 40 फिक्चर युनिट 60 ficser unit 60 ficser unit के लिए GPM कितना हो जागा है 32 GPM 32 GPM 32 GPM OK 60 plus 28 यहां पर हो जागै 80 ficser unit 8- 18 FIXUREMINT के लिए GPM आपको देखें घर आपको 38 GPM हो जाएगा औक गए 38 GPM को जाएगा तो then 38 GPM आपको 38 GB तो आपको चलते हैं यहां पर 151 लिज नमर 151 ओके देन आपको आपको स्मूद 5 देन आपको सिंप्ली इन से जी पिम कितना है 40 फिक्ट जाये 26.3 GPM and 4 FBS 26.3 26.3 आपको सिंप्ली लाइन रो कर लें 26.3 26.3 आपको सिंप्ली लाइन रो कर लें 4 FBS पे लाइन रो कर लें इन यह लाइन को कॉन साइट जीदर कर रहा है वहां पे लाइन रो कर लें और जैक सकता 1.5 पाइप सही जा रहा है पाइप से यहां पे कितना हो जाएगा 1.5 पाइप से कितना हो जाएगा 40 अब यहां पे आपका हो जाएगा 4 FBS यह 4 FBS के लाइन है 4 FBS इन जो को इसको इसके पताहिए रहा है वहां पे इसके पाइप से लाइन है इसके पाइप से आपको 2 पाइप से हैं यहां पे 50 mm हो जाएगा 50 mm यहां पर आपका 38 GPM 4FPS 38 GPM 4FPS के लिए भी 5 से करना है यहां आपको line लेन अपने लेना को किसी 38 आपको यह हो जागा 4FPS यह कॉंसेट जहां पर करेगा यहां पर कॉंसेट करेगा रज़ सो 2 इंच यहां तो आप देख सकते हैं यह पाइप सेज में राइजर और इंच फ्लूर का आपको 3 वाल्टर सप्लाइब यह कैल्कुलेट कर लिया है तो आपको यह लर्न संथिंग फ्लूर को अच्छा लगा हमाँ तो प्लीज हमारे वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकम को तबा लें ताके अगली आने वाली वाली वीडियो को नोटिफिकेशन आपको बीच से देंग यू पर व झालिज है झाल झाल झाल